हेलो एवरीवन, तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर और इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद इस तरीके का इग्नू का ऑफिशियल पेज जो है ये ओपन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आकर दोस्तों आज हम देखेंगे कि अगर आप यहाँ पर इग्नू के जून 2023 में आपने एग्ज़ाम दिया है या फिर दिसंबर 2022 में आपने इग्नू के एग्ज़ाम दिए हैं और मान लीजिए कि आपका जो रिज़ल्ट आया है दोस्तों उसमें उस रिज़ल्ट में किसी बुक में आपके marks कम दिए जा रहे हैं, यानी कम marks आपके आए हैं। मान लीजिए कि आप आपकी जो एक्सपेक्टेशन है दोस्तों, आपकी जो उम्मीद है, आपकी उम्मीदों के हिसाब से marks आपको इग्नू की तरफ से नहीं मिले हैं, ठीक है, या फिर आप यहाँ पर मतलब रिवॉल्वेशन कराना चाह रहे होंगे, ठीक है, या फिर आंसर स्क्रिप्ट जो आपने आपके आंसर शीट है दोस्तों उसको मंगाना चाहते होंगे, उसको देखना चाहते होंगे आप, तो यहाँ पर इग्नू की तरफ से जो लिंक है वो यहाँ पर activate किया गया है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर रजिस्टर्ड ऑनलाइन जो यहाँ पे लिखा आ रहा है रजिस्टर्ड ऑनलाइन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे लिखा आ रहा है रिवॉल्वेशन, ठीक है, तो रिवॉल्वेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे रिवॉल्वेशन पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं दोस्तों क्या लिखा आ रहा है, Indira Gandhi National Open University online application for revaluation and copy of answer script. तो ऑनलाइन एप्लीकेशन क्या है, रिवॉल्वेशन के लिए या फिर कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है आपको फिल करना है। किस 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 को फिल कर सकते, कौन कौन फिल कर सकता है, फॉर टर्म एंड जून 2023, यानी अगर आपने एग्जाम जो है जून 2023 में दिए हैं या फिर दिसंबर 2022 के जो स्टूडेंट हैं वो यहाँ पर अगर चाहते चाहेंगे तो यहाँ पर रिवॉल्वेशन के लिए और कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं। नीचे स्क्रॉल होने के बाद यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शंस में क्या लिखा है। इंस्ट्रक्शन में यहाँ पे लिखा है कि आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा दोस्तों, लॉगिन करना पड़ेगा और लॉगिन करने के बाद फिल करनी पड़ेगी आपको सारी की सारी डिटेल, ठीक है। लॉगिन करने के बाद जब आप लिंक पे जाएंगे वहाँ पे लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद जो भी डिटेल आपको फिल करनी होगी वो डिटेल आपको फिल करनी है और आपको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद लिखा है कि you may apply for online revaluation and copy of answer script, यानी कि आप रिवॉल्वेशन के लिए और कॉपी जो आंसर स्क्रिप्ट की है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जब आपके टर्म एंड रिजल्ट जो है डिक्लेयर हो जाएगा और अपलोड हो जाएगा इग्नू की साइट पर, यानी ये तो आप तभी करेंगे ना दोस्तों जब आपका रिजल्ट निकलेगा, आपको पता लगेगा कि मेरी किसी बुक्स में marks मुझे कम मिले हैं, तभी जाके तो आप रिवॉल्वेशन का सोचेंगे।
तो वही यहाँ पे लिखा है कि जब टर्म एंड रिजल्ट आपका डिक्लेयर हो जाएगा और यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है यहाँ पर अपलोड हो जाएगा, तब जाके आप यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद लिखा है दोस्तों after filling the mandatory information, यानी कि ज़रूरी इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद आपको सेव वाले बटन पे क्लिक करना है और आगे पेमेंट का जो लिंक है वो यहाँ पर जनरेट हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको ऑनलाइन जो है पेमेंट जो है वो करनी है। इसके अलावा यहाँ पर लिखा है कि जो रिवॉल्वेशन है दोस्तों वो यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस यानी एमसीक्यू वाला जो पेपर है उ, उ, उस वाले पेपर का यहाँ पर रिवॉल्वेशन नहीं होगा और ना ही उसका आंसर स्क्रिप्ट आपको मिलेगा, यानी उसके लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। या फिर ओ एम आर शीट्स वगैरह जहाँ पर आपके एग्ज़ाम जो है ओ एम आर शीट पे हुआ है, कंडक्ट हुआ है, तो उसमें भी आपको यहाँ पर उसके लिए भी आप यहाँ पर रिवॉल्वेशन या फिर आंसर स्क्रिप्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर कोड्स भी दिए गए हैं कि ये ये कोड्स दिए गए हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं। नीचे स्क्रॉल होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो फीस है दोस्तों वो किस तरीके से पेड कर सकते हैं। आप डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, मास्टर, वीज़ा, रुपे कार्ड, किसी भी बैंक का आप यहाँ पर पेमेंट कटा सकते हैं। और इसके अलावा नेट बैंकिंग से भी आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट क्या रखी गई है, अगर एक सब्जेक्ट की आप रिवॉल्वेशन कराना चाहते हैं तो सात सौ पचास रुपये आपको हर एक सब्जेक्ट का लगेगा, यानी ईच सब्जेक्ट का सात सौ पचास रुपये आपको लगेगा। और आंसर स्क्रिप्ट के लिए यानी कि आंसर जो आपकी जो बुकलेट होगी तो आंसर स्क्रिप्ट के लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर चार्ज किया जाएगा, ठीक है, हंड्रेड रुपये आपको लगेगा और सात सौ पचास रुपये आपको यहाँ पर रिवॉल्वेशन का लगेगा, ठीक है। तो अगर आप कराना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको नीचे देखिए यहाँ पे लिखा आ रहा है डिक्लेरेशन, तो आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप डिक्लेरेशन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे लिखा आ रहा है I agreed and I agree and proceed, ठीक है, यानी कि मैं एग्री हूँ, आगे प्रोसीड कर लीजिए। तो जैसे हम यहाँ पे एग्री पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा आ रहा है नीचे कि आप दिसंबर 2022 में आपके एग्ज़ाम दिए हैं, आप वो वाले स्टूडेंट हैं या फिर जून 2023 एग्ज़ाम वाले आप स्टूडेंट हैं, मतलब वो यहाँ पर आपको कंफर्म करना है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर जून 2023 एग्ज़ाम के स्टूडेंट हैं, हमने जून 2023 में एग्ज़ाम दिए हैं, तो हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमने क्या करना है, अपना यूनिवर्सिटी का जो एनरोलमेंट नंबर है वो यहाँ पर आपको फिल करना है। फिर प्रोग्राम यहाँ पर सेलेक्ट करना है दोस्तों, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर ऐसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं तरह तरह के यहाँ पे जो है प्रोग्राम्स आ रहे हैं। तो मान लीजिए कि हम बीए के स्टूडेंट हैं, ठीक है, या बीएजी के स्टूडेंट हैं, तो यहाँ पे बीएजी प्रोग्राम मैंने सेलेक्ट करना है और नीचे लिखा आ रहा है कि रिवॉल्वेशन या फिर कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एनरोलमेंट नंबर डालने के बाद आप लॉगिन करेंगे तो नेक्स्ट पेज खुलेगा। नेक्स्ट पेज में आपको क्या करना पड़ेगा कि आपने कौन से सेंटर में आपको अपना सेंटर नंबर डालना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए 1264 या 3211, जो भी आपका सेंटर कोड होगा वो आप वहाँ पर डालेंगे। उसके बाद जो भी आगे डिटेल होगी वो आप फिल करने के बाद पेमेंट लिंक जनरेट होगा और आप ऑनलाइन पेमेंट कटाएंगे। इस तरीके से जो है आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं होप करता हूँ कि आपको ये चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.